हलो दोस्तों next question need 2020 में आयो आये और significant figures के basis पर क्यों सने taking into account of the significant figures what is the value of year दोस्तों इसको अपने को क्या करना subtraction करना है और account taking account of significance figures का ध्यार रखना है के लिए ठीक है तो subtraction कैसे करोगे पहले तो सबसे पहले subtraction करो जीरो point double zero nine nine तो यहां one बच गया और यहां पे जीरो यहां पे आठ और यह nine और यह ओगए नाई तो basic अगर इसको subtraction करेंगे तो हमारे पास में यह आएगा और addition और subtraction कि addition और subtraction करने पर significance figures में क्या होता है कि जिसमें minimum decimal places के बाद में नंबर है न जैसे दो यहां decimal point के बाद में कितने नंबर है दो और यहां पे कितने चार है कि द्यान रखना सुनों द्यान से गोर से सुनों डे पॉइंट के बाद में कितने दो numbers है यहां पे चार तो list number रखना अपने को decimal point के बाद में मतल्द दो numbers रखने मतल्द यह दो ही रखनेंगे यह हटाएंगे और हटाएंगे कैसे rounded करेंगे एक को हटाएंगे तो जीरो पर कोई फरक नहीं पड़ेगा और जीरो को हटाएंगे तो इस पर कोई नहीं फरक नहीं पड़ेगा तो हमारा answer कितना जागा 9.98 कि दोस्तों यह ध्यान मत सुनों इसमें significance figures ऐसे नहीं देखेंगे कि इसमें तीन है और इसमें दो significance figures है decimal point के बाद में कितने numbers है मतलब 2 है तो list number रखना पर लेखो तो यहाँ पर दो number रख लेने में तो answer कि आजाएगा इसका B Ops यह रहाँ तो यहाँ है दो यहाँ है